हेलो दोस्तों, welcome back to our channel StudyIQ Judiciary. दोस्तों आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन में डिस्कशन करने वाले हैं कि कोई भी व्यक्ति कैसे एक वकील या Advocate के खिलाफ कंप्लेंट कर सकता है। आज जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कशन करने वाले हैं, क्योंकि हमेशा हमें ये बात पता है कि अगर हमारा कोई भी केस है, चाहे वो सिविल, सिविल केस हो, चाहे क्रिमिनल केस हो, मैट्रिमोनियल केसेस हो, डिफेंस केसेस हो, कोई सा भी केस हो, अगर हमें अपनी बात कोर्ट में रखवानी है तो हमें सिर्फ और सिर्फ अधिवक्ता के थ्रू ही हम अपने केस को लड़ा सकते हैं। तो इसी चीज का डिस्कशन करने वाले हैं कि अगर आपने किसी भी Advocate से क्या किया है, अपना केस दिया है और केस देने के टाइम पर उसने आपसे बहुत अच्छी अच्छी बातें की और बातें करने के बाद आपसे आपका पैसा भी ले लिया, अब वो जो है आपका रिप्रेजेंटेशन नहीं कर रहा है या फिर आपके केस में कोई भी गड़बड़ घोटाला कर रहा है, तो ऐसे केसेस में आप जो है उसके खिलाफ किस तरीके से और कहां पर कंप्लेंट रजिस्टर करा सकते हैं। पूरा प्रोसीजर जानने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अमूमन तौर पर देखने को मिलता है कि एडवोकेट्स अगर किसी का केस लेते हैं तो उनको जो है पूरी तरीके से बेनिफिट पहुंचाने की पार्टी को मदद करते हैं और उनको केस जिताने की मदद करते हैं। लेकिन 10% ऑफ केसेस में ऐसा पाया जाता है गवर्नमेंट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कि Advocate से जो है पार्टियां सेटिस्फाई नहीं होती और एडवोकेट्स उनके जो है उनको उन्हीं के केसेस की धमकी वगैरह देते हैं या फिर उनका अच्छे से रिप्रेजेंट नहीं करते, सामने वाली पार्टी से कॉम्प्रोमाइज की बातें करते हैं। लेकिन पार्टी ऐसा नहीं चाहती क्योंकि उसने तो Advocate को फीस दी है, लेकिन सामने वाली पार्टी कॉम्प्रोमाइज पर प्रेशर करती है तो एडवोकेट्स उसको जो है खत्म कराने की कोशिश करते हैं। तो उस तरीके से जो है 10% केसों में हमें यह देखने को मिलता है कि जो भी पार्टी एडवोकेट्स को हायर करती है वो जो है उसी Advocate के खिलाफ कंप्लेंट करना चाहती है, तो उसका क्या प्रोसीजर है यही आज हम जो है डिस्कस करने वाले हैं। मूविंग अहेड, अगर आप सिविल जज जूनियर डिवीजन की तैयारी कर रहे हैं, मतलब पीसीएसजे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो आप जो है ऑल ओवर इंडिया किसी भी स्टेट में एग्जाम देना चाहते हैं, उसका one stop solution StudyIQ Judiciary का महापैक है, जिसमें आपको 16 स्टेट्स का पूरा कंपाइलेशन दिया जाता है और इसमें आपको 16 स्टेट्स के major laws, minor laws, local laws, essay writing, precis writing से लेकर पूरा होल एंड सोल कंपाइलेशन मिलता है और इसमें आपको 16 स्टेट्स की Test Series भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराई जाती है। यह है Judiciary का महापैक StudyIQ के द्वारा। और अगर आप यूज करते हैं एपीयू का कोड तो ये कोर्स आपको सिर्फ और सिर्फ 14,999 में मिलता है। यूज करना है मेरा कोड एपीयू और एपीयू के कोड को लगाने के बाद ही आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और ये कोर्स आप जो है 14,999 में ले सकते हैं। ऐसे ही StudyIQ का प्री प्लस Mains का एक बैच है और वेरियस वेरियस स्टेट के मोर देन 20 स्टेट्स के जो है अलग अलग पैटर्न है और उस पैटर्न के ऊपर हमने सब सारे कोर्सेज डिजाइन कर रखे हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आप एक ही स्टेट की तैयारी करें और अपने ही स्टेट में जज बनना चाहते हैं तो वो कोर्स आपको एपीयू के कोड को इस्तेमाल करने में सिर्फ और सिर्फ 10,499 में मिलते हैं। तो उन कोर्सेज को भी आप जो है StudyIQ Judiciary की वेबसाइट पर जाकर परचेज कर सकते हैं। मूविंग अहेड, अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो टेलीग्राम या फिर इंस्टाग्राम दोनों ही माध्यम से मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। अगर आपका कोई भी डाउट है prelims as well as mains के रिस्पेक्ट में तो आप मुझसे यहाँ पर क्या कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं और डिस्कस करने के बाद मैं आपके जो है सारे क्वेश्चंस के जवाब यहीं पर देता हूं। मूविंग अहेड, चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और जानेंगे कि कोई भी जो है कंप्लेंट किसी भी Advocate के या अधिवक्ता के खिलाफ जो है कैसे फाइल की जा सकती है। सबसे पहले अगर आपकी जो है क्या आपका अधिवक्ता आपसे कोई बदसलूकी कर रहा है या फिर जो है मिसबिहेव कर रहा है या फिर आपको असॉल्ट कर रहा है या आपके ही केसेस के फैक्ट को लेकर दूसरी पार्टी को बेनिफिट पहुंचा रहा है और आपको ऐसा लगता है कि आपका Advocate आपके केस को लेकर सीरियस नहीं है, तो आप जो है उसकी क्या कर सकते हैं, उसकी जो है bar council of state में क्या कर सकते हैं, शिकायत दर्ज करा सकते हैं। इसका एक पूरा प्रोसीजर होता है और इसका एक पूरा फॉर्मेट होता है जिस तरीके से आपको क्या करना है, किसी भी Advocate के अगेंस्ट में क्या करना है, कंप्लेंट को फाइल करना है। ठीक, Complaint against an advocate can be with the regard of the profession or the other misconduct by the advocate. Action that qualify as misconduct cannot be defined with an exhaustive list. What should be kept in mind in the nobility of the job of an advocate and the high standard that is expected of an advocate by the society. ठीक, तो क्या कि यहाँ पे जो है कोई भी एग्जॉस्टिव लिस्ट नहीं है कि किस किस के लिए आप कंप्लेंट कर सकते हो। जहां पर आपको लगता है कि कोई मिसकंडक्ट किया है आपके Advocate ने या फिर कोई भी जो है उसने प्रोफेशनल एथिक्स जो उसको करने चाहिए थे वो नहीं किए हैं, तो ऐसे केसेस में आपके पास पूरी आजादी होगी कि आप जो है क्या कर सकते हैं, उस Advocate के खिलाफ कंप्लेंट रजिस्टर करा सकते हैं। कंप्लेंट कैसे रजिस्टर कराई जाती है, इसका क्या प्रोसीजर होता है। सबसे पहले आपको यह देखना होगा कि आपका केस किस स्टेट में है और उसी स्टेट में जो है उस Advocate ने रजिस्ट्रेशन करा रखा है या नहीं। अगर उस स्टेट में उसने रजिस्ट्रेशन नहीं करा रखा तो जिस भी स्टेट के bar council में उसने रजिस्ट्रेशन करा रखा है वहां का एक प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट होता है जिसमें Advocate की कंप्लेंट करने का एक परफॉर्मा होता है। ये एक तरह से क्या पूरी एक सूट की तरह और पिटीशन की तरह आपको जो है bar council में फाइल करना होता है। तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, bar council की वेबसाइट पर जाकर कंप्लेंट का जो कॉलम आता है वहां से उस फॉर्म को डाउनलोड करना है, या फिर जो है कोर्ट में जाकर जो आसपास आपके तहसील कचहरी कोर्ट होते हैं वहां पर जाकर आप ला सकते हैं। उसके बाद जो भी आपका Advocate है और जिस भी bar council state bar council में रजिस्टर्ड है वहां पर आप जो है उस पिटीशन को साइन करके क्या ड्यूली साइंड और वेरीफाइड करके क्या कर सकते हैं, उसको डिपॉजिट कर सकते हैं। उस परफॉर्मे का जो है लैंग्वेज क्या होगी, इंग्लिश हो सकती है, हिंदी हो सकती है, या फिर जो भी स्टेट की प्रिस्क्राइब्ड लैंग्वेज है उस लैंग्वेज में आप अपनी कंप्लेंट को दर्ज करा सकते हैं। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद bar council of state क्या करती है, जो भी स्टेट की bar council है, जो अपोजिट Advocate है जिसके खिलाफ आपने कंप्लेंट की है उसको जो है नोटिस सर्व करेगी और नोटिस सर्व करने के बाद उनको बुलाकर यह पूछेगी कि आपने ऐसा कोई मिसकंडक्ट किया है या नहीं किया है। उसके बाद आपको भी जो है पूरी अपॉर्चुनिटी दी जाएगी अपने जो है क्या अपने जो है पिटीशन के फैक्ट्स को प्रूव करने के लिए। ठीक, तो इस तरीके से आप क्या करोगे, सबसे पहले bar council से एक परफॉर्मा लेकर आओगे और देखोगे कि किस लैंग्वेज में आप जो है अगर लोकल लैंग्वेज में प्रेफर करना चाहते हैं तो वो कंप्लेंट लोकल लैंग्वेज में दी जा सकती है। ठीक, उसके बाद State Bar Council की जो डिसिप्लिनरी कमेटी होती है, ठीक, State Bar Council के पास जब कंप्लेंट जाती है तो जो डिसिप्लिनरी कमेटी है उसके पास उस केस को जो है हैंड ओवर कर दिया जाता है और वो डिसिप्लिनरी कमेटी जो है क्या करती है, वो जो है उस Advocate जिस भी अधिवक्ता के खिलाफ कंप्लेंट आई है उसका पूरा ब्यौरा लेती है और पार्टीज को जिसने कंप्लेंट की है और जिसके खिलाफ कंप्लेंट आई है उसकी पूरी इन्वेस्टिगेशन की जाती है और किस वाक्य में अगर कोई प्रोफेशनल एथिक्स का केस है या फिर जो है कोई मिसबिहेव का केस है, मिसकंडक्ट का केस है, तो उसकी पूरी इन्वेस्टिगेशन जो है कि डिसिप्लिनरी कमेटी के द्वारा की जाती है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद जो है जब State Bar Council में ये कंप्लेंट लॉन्च की जाती है और डिसिप्लिनरी कमेटी जो है उस पर एक्शन ले रही होती है, तब अगर जो भी पार्टी ने कंप्लेंट की है और उसके फैसले से वो क्या है एग्रीव्ड है, तो वो क्या कर सकती है, वो bar council of india को पार्टी एग्रीव्ड पार्टी अप्रोच कर सकती है और ये बोल सकती है कि मैंने इस अधिवक्ता, इस Advocate के खिलाफ क्या किया था, कोई कंप्लेंट रजिस्टर की थी और उसकी जो है अभी तक कोई भी सुनवाई नहीं हुई है। तो bar council में जाकर अपील भी हो सकती है या फिर bar council को ऐसा लगता है कि कोई भी मैटर जो है क्या, कोई भी मैटर एक साल से ज्यादा किसी भी Advocate के अगेंस्ट किसी भी State Bar Council की डिसिप्लिनरी कमेटी में क्या है, पेंडिंग है, तो ऐसे केसेस में bar council of india या फिर bar council of india की डिसिप्लिनरी कमेटी क्या कर सकती है, उस मैटर को अपने आप सुमोटो पावर एक्सरसाइज करके अपने पास बुला सकती है और एग्रीव्ड पार्टी जिसने कंप्लेंट की है या फिर जो डिसीजन से एग्रीव्ड है उससे पूछा जा सकता है कि आप ये बताइए कि इन आपको यहाँ पे समाधान नहीं मिला, अब आप हमारे पास आओ, हम इसका सॉल्यूशन आपको देते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है, इस तरीके से कोई भी State Bar Council का matter bar council of India में पहुंचता है। ठीक, तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले किसी भी व्यक्ति को क्या करना है, सबसे पहले किसी भी व्यक्ति को State Bar Council में किसी भी अधिवक्ता के खिलाफ शिकायत करनी है। उसके बाद उसकी जो डिसिप्लिनरी कमेटी होगी इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी करेगी और अपना जो है निर्णय बताएगी। अगर आप उस निर्णय से एग्रीव्ड होते हैं तो आप जो है bar council of india के पास अपील करने जा सकते हैं। और अगर bar council of india को ऐसा लगता है कि एक दो साल हो चुके हैं और किसी भी Advocate के अगेंस्ट कोई कंप्लेंट आई है उसको खत्म नहीं किया गया है, तो ऐसे केसेस में वो सुमोटो पावर कर कर सुमोटो पावर यूज कर कर क्या कर सकते हैं, उसको उस कंप्लेंट को अपने पास ले सकते हैं और कंप्लेंट को अपने पास लेने के बाद क्या किया जाएगा जो है वो उस पर अपना निर्णय दे सकते हैं। लेकिन अगर किसी भी State Bar Council ने Advocate का मैटर को कैंसिल कर दिया है, ठीक, तो ऐसे केसेस में क्या होगा, पार्टीज के पास 60 दिन का समय होता है, कितना, टोटल 60 डेज का टाइम होता है कि वो क्या कर सकते हैं, उसकी appeal bar council of India में कर सकते हैं। उसके बाद bar council of india ने अपना डिसीजन दिया और उनकी डिसिप्लिनरी कमेटी ने जो भी इन्वेस्टिगेशन की, फिर भी जिस भी व्यक्ति ने शिकायत की है वो क्या करता है, उस डिसीजन से भी एग्रीव्ड है, उससे वो सहमत नहीं होता, क्योंकि उसको ऐसा लगता है कि bar council of india ने निष्पक्ष डिसीजन नहीं दिया है। तो फिर उसके पास एक अधिकार होता है कि वो जो है 60 दिन में जब से जब से क्या bar council of india का डिसीजन आया है तब से 60 दिन में सुप्रीम कोर्ट को क्या कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में उस Advocate के खिलाफ अपनी जो है पिटीशन को लेकर जा सकता है। लेकिन अगर आप ये बात कहो कि आप किसी भी Advocate के खिलाफ ना तो स्टेट बार में काउंसिल में कंप्लेंट करोगे ना bar council of india में करोगे, डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं या नहीं, तो ये प्रोसीजर कभी भी फॉलो नहीं किया जाता। सुप्रीम कोर्ट फिर भी आपको बोलेगा कि जो भी आपका नीचे वाला कोर्ट है पहले आप वहां पर जाइए और वहां से अगर आप एग्रीव्ड होते हैं उसके बाद आप जो है bar council of india आइए, अगर वहां से भी एग्रीव्ड होते हैं तब हमारे पास अप्रोच करना। कई बार देखने को मिला है डायरेक्ट जो है Advocate की कंप्लेंट लोग सुप्रीम कोर्ट लेकर पहुंच जाते हैं, लेकिन वो वेस्टेज ऑफ मनी होता है लोगों का, wastage of time of the court होता है। कोर्ट ने कई बार सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने इस चीज को लोगों को फटकार लगाते हुए कहा है कि अगर आपके खिलाफ कोई भी ज्यादती हुई है किसी भी Advocate के द्वारा तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, आप जो है सबसे पहले निचले स्तर पर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो bar council होती है, ठीक, उसमें आप उसका जो है क्या करोगे, कंप्लेंट करोगे। अगर वहां पर नहीं सुना जाता है तो आप State Bar Council में जाइए। State bar council के ऑर्डर से अगर आप एग्रीव्ड होते हैं तो आप bar council of india आइए, bar council से अगर आप एग्रीव्ड होते हैं तब हमारे पास आपका आने का अधिकार है और तब हम आपकी एप्लीकेशन को सुनकर जो है Advocate को पनिश कर सकते हैं। तो ये होता है पूरा प्रोसीजर। अब देखिए पनिशमेंट क्या क्या हो सकती है। सपोज करिए कि आपने कोई कंप्लेंट फाइल की और उसमें जो है Advocate जो है गिल्टी पाया गया, तो ऐसे केसेस में उसका क्या होगा, उसका reprimand the advocate, second suspend the advocate for the time being, तीसरा remove the advocate name from the state roll, या फिर क्या हो सकता है डिसमिसल, डिसमिस द कंप्लेंट. ये चार चीजें जो है क्या पनिशमेंट के तौर पर दी जा सकती हैं। क्या किया जा सकता है, सबसे पहले जो है Advocate को कुछ पीरियड के लिए सस्पेंड किया जा सकता है। दूसरा, दूसरी अगर कोई ज्यादा ही गंभीर चार्जेस उसके ऊपर लगे हैं और वो गिल्टी पाया जाता है Advocate, तो ऐसे केसेस में जो भी उसका स्टेट में लाइसेंस है प्रैक्टिस करने का, क्या किया जाएगा, उसको खत्म कर दिया जाएगा। और अगर bar council of india चाहे तो किसी भी Advocate को जीवन भर प्रैक्टिस करने के लिए भी क्या कर सकती है, परमानेंट बैन लगा सकती है, अगर उसके खिलाफ कोई भी कंप्लेंट आती है मिसकंडक्ट की या फिर जो है प्रोफेशनल एथिक्स की। तो जो भी व्यक्ति Advocate के खिलाफ कंप्लेंट करना चाहता है वो इस पूरे प्रोसीजर को फॉलो करके किसी भी Advocate के खिलाफ कंप्लेंट करा सकता है। लेकिन रास्ता वही होगा, ऊपर से नीचे नहीं जाना है, नीचे से ऊपर जाओगे तभी आपको जो है पूरी तरीके से सेटिस्फेक्शन मिलेगा। अगर आप उल्टा शुरू करते हो, सुप्रीम कोर्ट से शुरू करते हो, तब आपको जो है फटकार लगेगी, आपका पैसा वेस्ट होगा, कोर्ट का टाइम वेस्ट होगा। पहले State Bar Council, उसके बाद bar council of india, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट जाने का आपका अधिकार होता है। लेकिन अमूमन तौर पर देखने को मिलता है कि जब भी किसी भी Advocate के खिलाफ शिकायत आती है तो State Bar Council से ही लोगों को रियायत दे दी जाती है और जो भी जो भी रेमेडीज लोगों को अच्छे प्रोवाइड किए जाने चाहिए वो जो है state bar council और bar council of india ही करा देते हैं। और और मोस्टली केसेस में ऐसा देखने को मिलता है कि लास्ट में पार्टी जो है आपस में समझौता करती है, लेकिन किसी भी Advocate का लाइसेंस भी सस्पेंड किया जा सकता है और उसको उम्र भर जो है प्रैक्टिस करने से रोका जा सकता है अगर वो कोई भी मिसकंडक्ट में पाया जाता है तो। तो इस तरीके से होती है हमारे पूरे ऑल ओवर इंडिया किसी भी एडवोकेट्स की कंप्लेंट। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप मुझसे देखना चाहते हैं तो आपको StudyIQ Judiciary चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और मुझसे ऐसे जुड़े रहने के लिए आपको डायरेक्ट टेलीग्राम या इंस्टाग्राम से आप मुझसे जुड़ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.